हलो एवीवन, विल्कम टू मा यूट्वीब चैनल काइनास किचन, आज हम बनाएंगे मतन करी अब चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक कूकर ले लेंगे और गैस के फ्लेम को आउन कर लेंगे जब कूकर थोड़ा गर्म हो जाये तो हम इसमें मस्टर्ड ऑल डाल देंगे इसके बाद हम ऑईल के अच्छे से गर्म होने के बाद बारी कटीवी प्यास डाल देंगे और इसे ऑईल में अच्छे से चला लेंगे अब हम प्यास को लाइट ब्राउन कर लेंगे अब हमारी प्यास light brown हो चुकी है अब हम इसमें मटन डाल देंगे मटन को प्यास में अच्छे से चला लेंगे और mix कर लेंगे अब हम इसमें नमक डाल कर इसे अच्छे से चला लेंगे अब हम मटन को भूनना स्टार्ट कर लेंगे हम मटन को तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका सारा पानी खतम न हो जाए अब मटन अच्छे से भून चुका है अब हम इसमें लेंसुन अद्रक का पेस्ट डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे लेंसुन अद्रक के पेस्ट हो भी है मटन में अच्छे से भून लेंगे अब मटन अच्छे से भून चुका है अब हम इसमें लाल पिसी मिर्च, कटी हुई, हरी मिर्च, कुछ खड़े मसाले इसमें डाल देंगे और इसे मटन में अच्छे से चला लेंगे और इसे एक से दो मिनिट लो फ्लेम पर पत्मे देंगे अब हम इसमें लगभग वन ग्लास पानी डाल देंगे अब हम इसे अच्छे से एक बाल फिर से चला लेंगे अब हम कुकर को ढखकन से बंद कर देंगे और इसे प्रेशर कुक कर लेंगे पहली सीटी आने की बाद हम इसे लोग फ्लेम पर 10 मिनट तक पखने देंगे ये देखी मटन करी अब बिल्कुल तयार हो गई है अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी प्लेस कमेंट करके बताएए प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल काइनास किचन